हलो फ्रेंड्स मैं हूँ कल्पना और आप देख रहे हैं वोल्ड स्काय आज मैं आपको बालों में किस तरीके से आप क्लचर यूज कर सकती हैं वो बताऊंगी तो आईए देखते हैं आज हम क्लचर लगाएंगे किस तरीक से आप बालों में क्लचर यूज कर सकते हैं? आज मैं आपको वो बता रही हूँ. आप सबसे पहले सारे बालों को एकटा कर लेंगे. अब इस तरीके से बालों को आप घुमाएंगे यहाँ से घुमाते हुए इसको इस तरीके से उपर लेकर जाएंगे और आप यहाँ पर एक क्लचर लगा देंगे इस तरीके से आप क्लचर लगा सकते हैं अब हम दूसरे तरीके से बताएंगे आपको कैसे आप क्लचर लगाएंगे पूरे बालों को उठाके इस तरीके से घुमाएंगे यहां पर आप बालों को इस तरीके से रखेंगे और आप इस तरीके से क्लेचर लगा सकती है अब हम सारे बालों को उठाएंगे इस तरीके से घुमाएंगे और यहां पर क्लेचर लगा देंगे नीचे के बालों को इस तरीके से कॉम करेंगे आप चाहें तो इन बालों को ऐसे भी छोड़ सकती है और सेकिंड स्टेप है इसका आप इस तरीके से बालों को गुमाए और अंदर क्लचर के साथ इसको टैक कर दे आप इस तरीके से भी क्लचर लगा सकती है सारे बालों को इखटा कर लेंगे इखटा करने के बाद इस तरीके से बालों को घुमाएंगे यहाँ पर इसको क्लचर के साथ टेक कर देंगे आप इस तरीके से भी अपना एक हेस्टायल बना सकती है आप इस तरीके से बालों को ले लेंगे लेने के बाद आप इस तरीके से बालों को घुमाएंगे यहाँ तक आपने इस तरीके से फोल्ड किया है अब यहाँ से बालों को आप इस तरीके से फोल्ड करके यहाँ पर बैक साइड पर ऐसे रखेंगे और यहाँ पर इसको ऐसे टेक कर देंगे और इस तरीके से आप इसमें क्लचर लगा देंगे आप इस तरीके से भी अपने बालों में क्लचर लगा सकती है आप चाहें तो यह बालों को आप इस तरीके से फोल्ड करें इसको इस तरीके से छुपा भी सकते हैं क्लचर को आप यहां पे आप अपना कोई दूसरा पिन भी यूज कर सकती है आज मैंने आपको आप किस तरीके से बालों में क्लचर यूज कर सकती हैं वो बताया I hope ये वीडियो आपको पसंद आया होगा आप मुझसे कुछ जानना चाते हैं तो हमारे कमेंट बॉक्स में कमेंट करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना पूले